कर दूए जाए अप्डेटिटिश्य एकड़ियो अपने जा रहे हैं बिस्मिल्ला रही अज हम डिसक्डरा रहे हैं प्रोडक्शन फंक्शन इस से पर्ले लेक्टर से उसमां में डिसक्स कर चेका humorous प्रोडेक्शन, फेक्टर्स प्रोडेक्शन में डिस्कस कर लिए, आज हम डिस्कस करेंगे प्रोडेक्शन फंक्शन, देखें यह जो फंक्शन है यह प्योर एक मैथेमेटिकल टर्म है, जिस तरह आपने देखा होगा कहीं मैथेमेटिक्स में कहीं लिखा हुआ, य इस फंक्शन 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 फ कुछ चीजों पर और वो हम पुलारे लेक्षाज में देख चुके हैं कि फैक्टर प्रोडक्शन बेसिकली चाहरें तो अगर हम इसको फंक्शन फॉर्म में लिखना चाहें तो हम लिखेंगे प्रोडक्शन कॉंटिटी यानि क्यू इस फंक्शन आफ यानि डिपेंड करता है उन चार फ्रेक्टर पे लैंड कर लेबर किश को का फिर держ लाए बीएं बेसिकली फ्रक्टर प्रोडट्शन केह Like अच्छा अगर हम इनको देखें और तोसको ऐनलाइस करने कि कोशि करें और ग्राफिकल अनलाइस करने कि कोशिच करें इस भावाले तो हमाएं 3 तक draw कर सकते हैं और simplified करेंगे तो 2 पे हम आकर draw करेंगे तो हमने अब इस production function को थोड़ा simplify करना है जिसमें production depend कर रही है किस पर इंचारों पर अच्छा पिर हमने एक चीज़ गौर की हमने कर यह चार factor तो है लेकिन basically दो factor है labor और entrepreneur बुनियादी तोर पर human resource हैं तो हमने इन दोनों को मिला कर labor और entrepreneur को मिला कर नाम दे दिया एक labor का labor और लेंड और capital basically non human resource है और तो इन दोनों को हमने मिला के नाम दे दिया के फॉर capital यानि अब इस के में लैंड भी शामिल है और यह capital भी शामिल है तो अब production function हमारा relatively simplify हो गया हम कह सकते production is the function of labor and capital simplified production function अच्छा अब यहां पर अगर आप देखें तो production function basically show क्या कर रहा है दो तरह का relationship, दो तरह की किन चीजों का relationship, input का और output का, अबने production की definition यही पढ़े तिना transformation of input into output तो यह labor capital आग के पास input है जो इस्तेमाल होते हैं और फिर इसका result क्या निकलता है, output की form में तो basically production function relationship show कर रहा है किसके दर्मियां, input और output के दर्मियां तो अगर हम इसको लिखना चाहें it shows the relationship between maximum level of output that can be obtained with a given number of input it shows means production function shows the relationship between maximum level of output maximum level of output that can be obtained with the given number of input अच्छा अब हम इसको भाई इससे तो हम कुछ भी produce कर सकते हैं वो भी production function मैंना चाहिए हमने maximum का word क्यों का तो आपको budget constraint का एक topic याद होगा जो हमने cover किया था जिसमें यहां पर commodity Y थी यहां commodity X और यह budget constraint थी यह आपकी maximum expenditure और maximum purchasing power को show कर रही थी यह पॉइंट में पर्चेस कर सकता हो यह भी कर सकता हूं यह भी कर सकता हूं इससे उपर का कोई point में purchase नहीं कर सकता लेकिन से below जो point है क्या मैं यह purchase नहीं कर सकता यह बिल्कुल purchase कर सकता हूं मेरी income बहुत असानी से इसको afford कर सकती है लेकिन मैं इस point को budget line नहीं बोलूँगा budget line में उसी को कह रहा हूं कि जो maximum expenses को show कर रहा है hundred percent income की utilization को show कर रहा है तो इससे blue वाला point मैं purchase कर सकता हूं लेकिन मैं उसको budget line नहीं कह रहा है budget line मैं उसको कहूंगा उन तमाम points को जो maximum income को utilize कर रहा है बिल्कुल इसी तरीके से बहुत ज्यादा labor capital से में बहुत कम output तो बना सकता हूं लेकिन production function में सिर्फ उस output को रखेंगे जिसमें labor capital जितना भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उससे output कैसा होगा maximum होगा यानि best output का production function का इससा बनाएंगे बाखी आप कम चाहें तो कम produce कर लेकिन कोई भी rational producer economics study of rational behavior तो कोई भी rational producer labor capital को ज्यादा इस्तेमाल करके कम output produce नहीं करेगा अगर वह ऐसा कर रहा है तो basically वह irrational to irrationality हम यहां पर consider नहीं करते तो इसलिए हमने का it shows the relationship between maximum level of output that can be obtained with the given number of input तो अब हम यह देख चुके हैं कि production is a function of labor and capital production function क्या शोग कर रहा है input-output का relationship और input-output का relationship के given input में output कैसा maximum हो अब हम बात करते हैं production function की भी types होती है उसको discuss करते हैं अब हम discuss करेंगे short run production function and long run production function देखें short run production function का मतलब यह होता है कि short run में जब हम produce कर रहे हैं तो short run की definition क्या है कि जब आप production कर रहे हो तो वहाँ पर at least short run में क्या होगा at least one factor is fixed अगर आप production ऐसे continue कर रहे हैं कि एक फेक्टर को आपने fix रखा हुआ अब वो कोई सा भी हो सकता किसी भी एक फेक्टर को fix रखकर दूसरे फेक्टर को vary करते चले जाए तो एक फेक्टर अगर आप एक बड़ इसमाल हुआ at least one factor is fixed सारे भी fix हो सकते हैं तो अगर कमस कम एक फेक्टर को fix रखकर अपनी production को आप increase or decrease कर रहे हैं तो इस तरह का production function कहलाता है short run production function अब जैसे relatively अगर हम compare करें labor capital में किस चीज को change करना ज्यादा असान है तो land को change करना ज्यादा असान नहीं है बड़ी capital इस्तमाल करना उसको change करना ज्यादा असान है तो आपने क्या कह दिया कि अगर production function ऐसा बनाया जाए जिसमें हम capital को let's suppose fix कर दें और अपनी production को vary करें with the change in labor तो इस स्कम सारे भी हो सकते हैं अगर एक factor fix है और आप production को increase or decrease करने की कोशिश कर रहे है तो इस तरह का production function क्या कह लाएगा short run production function बिल्कुल इसी का पोज़िट when all factors are variable सारे के सारे factor बदल सकते हो land labor capital entrepreneur अगर आपका production इस तरी के से adjust हो रही है जिसमें तरह सारे के सारे factor change हो सकते हैं यानी कोई factor fix नहीं है आप जिसको चाहें चेंज कर सकते हैं तो इस तरह का production function कहलाता है long run production function long run production function आई repeat short run production की क्या मतलब है कि production आप ऐसे continue करेंगे कमण सकम कितना factor fix एक दो भी हो सकते हैं भी हो सकते हैं सारे भी हो सकते हैं तो एक फेक्टर को कमस कम fix रख कर अगर production को continue करेंगे तो ऐसी production कहलेगी production in short run यह short run production function और अगर कोई भी factor fix ना हो आप सारे वेरी कर सकते हो सब में changes आ सकते हो तो इस तरह का production function कहलाता है long run production function जब हम short run production function को continue करते हैं और जब इसका end जो conclusion है जब हम इसके result पर पहुंचते हैं तो हम दो चीज़ें discuss करते है यह यहीं इसके discussion जब end होगा तो हम दो चीज़ें discuss करने को मिलेंगी नमबर वन laws of returns laws of returns और इसी का एक और concept है law of variable proportion law of variable proportion और laws of returns basically एक ही चीज़ को represent कर रहे हैं दोनों बस यह जगर इसी को अगर split कर दूँ तो laws of returns तीन अलग बन जाएंगे और अगर सब को merge करके discuss करूँ तो हम discuss कर सकते हैं क्या law of variable proportion बिल्कुई तरीक से अगर हम long run production function को discuss करें तो इसका ultimate result जो हमें मिलेगा जो discussion के end पर हम पहुंचेंगे वो हम discuss कर रहे होंगे laws of return to scale तो short run production function का end होगा laws of return यह law of variable proportion पे और long run production function को जो conclusion होगा वो हम कहां पहुंचेंगे return to scale पे तो यह तो था आपके पास short run production function का आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आए उसको like करें share करें हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon पे जरूब क्लिक करें करें पुक्छब सुनियो आपके पास झाल झाल